इसे बातशीत भी करेंगे घर में जाने से पहले आप कहां थे उस दोरान जब उब्दरवी जो आपके घर में दाखिल हुएं महासी तैसील वहां पर हमें सेव रखा गया है फिर पुलिस के परसासन के उसमें निगरानी में हमें यहां घर पर छोड़ा गया है अभी पुलिस हमारे आज आप लोग मुखमंतरी योगी आदितनात से भी मिलने वाले हैं जी जी क्या कहेंगे मुखमंतरी आएंगे अभी जो नुक्सान हुआ है वह मतलब हमारा जो हमें मतलब खाना पानी तो है नहीं सब जला दिये हैं जो मतलब था तो अभी उसलिए कुछ तो मतलब सरकार हम लोग का कुछ तो मतलब वो करे सहिता करे उन्हीं के ऊपर जो है मतलब सब निर्भाय है घर में कितने सदस हैं आप लोग आप कैसे यहां से भागी जब उब्दरवी जो है आपके लगे फिर भी पलाला तूड़े आग लगाए जोन कुछ चीज बस पैसा खोड़ी सब सब ने आग लगा दिया उठा लगे लूड लेगे कुछ नहीं राके ना कपड़े ना खाने पीने के लिए कुछ नहीं घर पे अब आप आप का लोग कहां छिपी थी जिस दोला न या जान में उब्दरवी को आप लोग आते हुए देखी अगर पुलीस कहें कि पैचान लिए तो पैचान लिए अप लोग ना जान पार ओंप एंधैंग आप लगा बस लेट गए तैंग बस लेट गहे जान बचाना अब भी हमारे साथ यहां पर लोग यह बताईए आपके आखों में आशू है जाहिर तोर पे जिसका भी घर में आखजनी होगा उसके आखों में आशू होगा आप उब द्रोईयों को एंटी सोसल एलिमेंट को पहचान लेंगे जब जो लोगा पहचानने का मोकर नहीं मिला हम अपनी जान बचाने की लिए बच्चों की जान बचाने की लिए सिर्व भागी गर छोड़किंग बस अ हमारी का में हमारी जान बकिन हमारा गिन ऊंके पास कहां से आया में ऐ हूं रो तो उनी को पता है हाला कि मुखमंत्री योगी आदितना आपने साफ साफ लफजों में कहा है कि जो भी एंटी सोसल एलिमेंट है उनको बख्षेंगे नहीं उनके सक्त से सक्त कारवाई उनके खिलाफ होगी वह मुखमंत्री है राज चला रहे हैं उनको हम लोगों से जादा से जादा बेहतर पता है कि अब दर्यों पर कैसी कारवाई करनी चाहिए कैसे कई जगहों पर उन्होंने बहुत बड़ी अपैसला किया है यहां भी पूरा भरोसा है हमारे मुखमंत्री से हमें आस है आस अपने मुखमंत्री से ही लगाएंगे अपने प्रावी मनिस्टर से लगाएं जो किस से लगाएं गया हमें इंसाफ कि हमारा नुकसान तो आप देखी रहे हो आपके आखों के सामने आप यह करते हूँ के साथ Eh वो भी सब पटक पटक के मार दियें, हमारी बहन के कपड़ा अपड़े फार दियें, बेजिती जितना हो सका बेजिती कियें वो, घर के सामने दिवाल खड़ी थी, वो सब दिवाल गिरा दियें, बकरी बच्चा ना पा हैं तो इसे पटक पटक के मार दियें, जान से उनको, करें लोग कोई गलती नहीं थी सार ना हम किसी चीज में गये ना हमारा गाव कोई आदमी गया बस गलती यह है कि हम लोग बारत में रहेते हैं यही गलती तुट आज आप लोग मंतिर योगिया इतनाद से मिलने जा रहे हैं क्या कहेंगे मुखमंत्री जी यही एक हाली है एक हम लोग के साथ में हुआ है बहुत गलत हुआ है और सबसे बड़ी चीज अगर हो सके उनके अगर पच्छ में हो तो कुछ हम लोग के पर नजरे गरम करें बिलकुल होगा मुखमंत्री ने एक साफ लफजों में कहा है कि उपद्रवी जो है उनको बख्षा नहीं जाएगा इसलिए उन्होंने अमिताब यस अवाज लगाती हैं आस परोस में आके आवाज लगाती है मारो उमारो उमारो चोट चोड़े बच्चे हैं कहां ले जाएंगे कहां ले तब आगजनी हूए है घर के अंदर की तस्वीरे । हमारे साथ यहां पर देख पा रहे हैं गायों के काफी ज्यादा तादाद में यहां पर लोग मौझूद है जो लगातार डढ़े हूं और जो एंटी सोचल एलिमेंट होते हैं वो कुछ नहीं देखते हैं वो सिर्फ नुकसान पहुचाते हैं किसी भी तरीके से यह तकत है कभी यहां इस तकत पे दोपहर में रात में शाम को लेटा करते हैं तो कोई अब इसको पूरी तरीके से आग के हवाले यहां पर कर दिया गया है और भी हम आपको तस्वीर यहां पर दिखाते हैं और भी घर के अंदर दाखिल होते हैं उसके बाद यह घर का अनाज है गेहूं है जिसे किसान पैदा करता है और इस घर के जो किसान है वो गेहूं पैदा करते थे और यह गेहूं है जराजी इसको मैं तस्वीर पूरा किसान जो महनत करके खेतों में लहसुन पैदा करते हैं उसको जल कर खाक इसलिए इनके आँखों में आसुं है यह किच्छन है किच्छन की तस्वीर हम आपको दिखाएं तो यह देखिए यह किच्छन की तस्वीर हैं इसको पूरा यहां अंदर गेहुं वगेरा रखा हुआ है गेहुं को भी पूरी तरीके से जलाकर खाक कर दिया गया है यह अनाज देखिए यह अनाज है ये देखे ये अनाज ये अनाज देखे जरा कैमरे पर इसको जला कर खाक किया गया अब इन लोगों का यही कहना है कि मुखमंत्री योगी आधितनात से यह मिलेंगे आज और मुखमंत्री जी से योगी आधितनात से यही कहने वाले हैं कि इन्हें इंसाफ चाहिए जिस तरीक से उब्द्रवयों ने उब्द्रव मचाया है और यह जान बचाने के लिए पूरा परिवार जो है अंदर खेत में दाखिल हो गया दूसरी तस्वीर और भी भैयावा है दूसरी तस्वीर और भी जादा भैयावा है यह देखिए घर का सारा सामान जला दिया गया है पूरा का पूरा समान जला दिया गया तकहत पर बच्चे जो बच्चे इससे पढ़ाई करते हैं चल यह देखिए बच्चे इससे पढ़ाई करते हैं बच्चे इससे पढ़ाई करते हैं मुर्गा और लोम्री की कहानी मुर्गा और लूम्री की कहानी ये किताब पूरी तरीके से जला दिया गया है आधा जला है आधा नहीं जला है